सुखार्थी वा त्यजेद्विद्यां विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम, सुखार्थिनः कुतो विद्या विद्यार्थिनः कुतो सुखम। सुख की कामना हो तो व्यक्ति विद्या को त्याग दे, और यदि विद्या प्राप्ति की इच्छा हो तो सुख को त्याग दे। सुख चाहने वाले को विद्या की प्राप्ति कैसे संभव है और विद्यार्थी को सुख किस प्रकार मिल सकता है? कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तभी कुछ मनवांछित वस्तु प्राप्त होती है। आचार्य कहते हैं कि सुख चाहने वाले को विद्या प्राप्ति का विचार त्याग देना चाहिए और विद्याभिलाषी को सुख की कामना नहीं करनी चाहिए। विद्यार्थी यदि आराम परस्त होगा तो उसे विद्या की प्राप्ति कदापि नहीं हो सकती, और कोई आराम पसंद आलसी व्यक्ति चाहे कि वह कोई विद्या हुनर प्राप्त कर ले तो यह भी असंभव है। कव्यः किन्न पश्यन्ति किं न कुर्वन्ति योषितः, मद्यपाः किं न जल्पन्ति किं न भक्षन्ति वा यसाः। कवि क्या नहीं देखते, नारियां क्या नहीं कर सकती, शराबी क्या नहीं बकते हैं और कौए क्या नहीं खाते हैं। प्रस्तुत श्लोक में आचार्य chanakya कहते हैं कि कवि क्या नहीं देखते, वे ऐसी ऐसी उपमाएं देते हैं कि लोग दंग रह जाते हैं। एक कहावत भी है, जहां न जाए रवि वहां पहुंचे कवि, अर्थात कवि की दृष्टि और सोच बहुत दूर तक जाती है। श्लोक के दूसरे खंड में chanakya कहते हैं कि स्त्रियां क्या नहीं कर सकती। पूर्व में बताया जा चुका है कि स्त्रियां पुरुष से कई गुना अधिक दुस्साहसी होती हैं और अंजाम की परवाह किए बिना कुछ भी कर गुजरती हैं। chanakya कहते हैं कि शराबी क्या नहीं बकते, अर्थात विवेकहीन होकर वे किसी को भी अनाप शनाप कुछ भी बक देते हैं। chanakya कहते हैं कि कौवा क्या नहीं खा लेता, वह गंद, मैला, सड़ा मांस सब कुछ खा लेता है। लुब्धानां याचकः शत्रुर्मूर्खाणां बोधकः रिपु, जारस्त्रीणां पतिः शत्रुश्चोराणां चंद्रमा रिपु। लोभी का शत्रु याचक, मूर्ख का शत्रु बुद्धिमान, व्यभिचारिणी का शत्रु पति और चोरों का शत्रु चंद्रमा कहा गया है। मांगने वाला व्यक्ति लोभियों का शत्रु होता है, मूर्खों का शत्रु उनको सदुपदेश देने वाला होता है, पति व्यभिचारिणी स्त्रियों का शत्रु होता है तथा चोरों का शत्रु चंद्रमा होता है। प्रस्तुत श्लोक में स्वभाव विशेष है। लोभी को याचक शत्रु दिखाई देता है क्योंकि वह उसके स्वभाव से विपरीत है। मूर्ख को उपदेश देने वाला शत्रु दिखाई देता है। इस संदर्भ में पंचतंत्र नामक पुस्तक में बया और बंदर की कहानी प्रचलित है। दुराचारिणी स्त्री का पति सदा उसकी आंखों में खटकता है क्योंकि वह उसके रंग में रंगा नहीं होता। जो व्यभिचारिणी पत्नी का समर्थक हो, वस्तुतः वह पति नहीं भड़ुआ होता है। इसी प्रकार चंद्रमा चहुदिश प्रकाश फैलाकर चोरों के कार्य में बाधा डालता है, इसलिए चोर चंद्रमा को अपना शत्रु समझते हैं। ये शान न विद्या न तपो न दानम न ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्म।
ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति असा। जिन व्यक्तियों के पास न विद्या है, न तप है, न दानशीलता है, न शील है, न गुण है, न धर्म है, वे संसार में भूमि पर भार रूप पशु ही हैं जो मनुष्य के रूप में विचरण करते हैं। आचार्य chanakya कहते हैं कि कुछ व्यक्ति अपना जीवन व्यर्थ ही गंवा देते हैं। जिन व्यक्तियों के पास न विद्या है, न तप है, न दान देने की प्रवृत्ति है, न सदाचार के पालन की भावना है, न किसी प्रकार का कोई अन्य गुण है और न ही धर्म पालन में जिनकी रुचि है, ऐसे व्यक्ति इस संसार में मनुष्य के रूप में भूमि पर विचरने वाले पशु समान ही होते हैं। ऐसे व्यक्तियों का जीवन व्यर्थ है। अंतःसार विहीना नाम उपदेशो न जायते, मलयाचल संसर्गात न वेणुश्चंदनायते। भीतर योग्यता से हीन मलिन हृदय वाले व्यक्तियों पर उपदेश का कोई असर नहीं पड़ता, जैसे मलयागिरी से आने वाली वायु के स्पर्श से भी बांस चंदन नहीं होता। कहते हैं, मलयाचल से आने वाली वायु के स्पर्श से मामूली वृक्ष भी चंदन बन जाते हैं, अर्थात चंदन की खुशबू सराबोर हो जाते हैं, किंतु बांस चूंकि पोला, खोखला होता है, अतः उस पर कोई असर नहीं होता। ऐसे ही किसी महात्मा का कितना ही श्रेष्ठ उपदेश हो, भीतरी योग्यता से शून्य, मलिन हृदय वाले व्यक्तियों पर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। दूसरे से कोई गुण ग्रहण करने के लिए अपने भीतर भी कुछ योग्यता होनी चाहिए। मूर्ख व्यक्ति भले ही पूरी आयु किसी विद्वान की संगति में गुजार दे, किंतु यदि उसमें गुणों को ग्रहण करने की योग्यता नहीं होगी तो वह मूर्ख ही रहेगा। दुर्जनम सज्जनम कर्तुमुपायो न हि भूतले, अपाणम शतधा धौतम न श्रेष्ठमिंद्रियम भवेत्। दुष्ट व्यक्ति को सज्जन बनाने के लिए भूमि पर निश्चय ही कोई उपाय नहीं है। जैसे मल त्याग करने वाली इंद्रिय गुदा को सौ प्रकार से धोने पर भी वह श्रेष्ठ इंद्रिय नहीं बनती। व्याख्या, ऐसा कोई भी उपाय इस पृथ्वी पर नहीं है जिससे दुर्जन व्यक्ति को सज्जन बनाया जा सके। आचार्य chanakya ने ऐसे दुष्ट को मल त्यागने वाली इंद्रिय के समान बताया है, जैसा कि गुदा को साबुन पानी से कितना भी धो लो, स्वच्छ कर लो, किंतु वह श्रेष्ठ इंद्रिय अर्थात मुख नहीं बन सकती। व्याख्याकार आचार्य chanakya की इस बात से सहमत नहीं है। दुर्जन से दुर्जन व्यक्ति भी संत का संग पाकर श्रेष्ठ मुनि हुए हैं, इसका उदाहरण वाल्मीकि जी से लिया जा सकता है। वे दस्यु से महर्षि बने। दूसरा उदाहरण डाकू अंगुलिमाल का मिलता है, जो बुद्ध की शरण में जाकर भिक्षु हुए। जहां तक गुदा की शुद्धि की बात है तो उससे मुख का कार्य नहीं लिया जा सकता। ऐसा प्रयास करना मूर्खता है। वरम वनम व्याघ्र गजेंद्र सेवितम द्रुमालयम पत्र फलाम्बु भोजनम तृणेषु शय्या जीर्णवल्कलम न बंधु मध्ये धनहीन जीवनम। मनुष्य बाघ और हाथी जैसे भयंकर जीवों से घिरे वन में रह ले, वृक्ष पर मचान बनाकर फल और पत्ते खाकर, नदी का जल पीकर और पेड़ों की छाल के वस्त्र पहनकर रह ले, किंतु धनहीन होकर अपने बंधु बांधवों के बीच न रहे। प्रस्तुत श्लोक में आचार्य chanakya ने धनहीन होने पर बंधु बांधवों द्वारा किए जाने वाले अपमान से होने वाले कष्ट से उपरोक्त कष्टों को अच्छा बताया है। स्वजनों द्वारा मिलने वाले ताने व्यक्ति सहन नहीं कर पाता, इसलिए वे कहते हैं कि धनहीन व्यक्ति जंगल में भयंकर जानवरों के बीच रह ले, किंतु अपमान सहने के लिए अपने बंधु बांधवों के मध्य न रहे। विप्रो वृक्षस्तस्य मूलम च संध्या वेदाः शाखा धर्म कर्माणि पत्रम तस्मान्मूलम यत्नतो रक्षणीयम छिन्न मूल्य नैव शाखा न पत्रम। ब्राह्मण वृक्ष है और संध्या उपासना प्रातः, दोपहर एवं साय अर्थात दो संधि कालों में की जाने वाली ईश्वर की आराधना उस वृक्ष की जड़ है, चारों वेद उस वृक्ष की शाखाएं हैं, धर्म कर्म उसके पत्ते हैं, इसलिए मूल की प्रयत्नपूर्वक एवं सावधानी से रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि मूल के नष्ट हो जाने पर न शाखा ही रहेगी और न ही पत्ते शेष रहेंगे। उपरोक्त श्लोक में जिसे ब्राह्मण कहकर संबोधित किया गया है, उसका आशय सद्गुणी विद्वानों एवं श्रेष्ठ पुरुषों से है। संध्या, उपासना, वेदादि का वर्णन उसके गुणों की ओर संकेत करते हैं। chanakya कहते हैं कि विद्वानों की, गुणियों की सदा रक्षा करनी चाहिए। श्रेष्ठ आचरण वाले ही ब्राह्मण हैं जिनसे समाज को लाभ प्राप्त होता है। उल्लेखनीय है कि ब्राह्मण कुल में जन्म लेने वाला ही ब्राह्मण नहीं है, सात्विक एवं श्रेष्ठ कर्म करने वाला ही ब्राह्मण है और ऐसे लोगों की समाज के हित में सदा रक्षा करनी चाहिए। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कुछ संदेश आप हमें देना चाहते हैं तो वीडियो पर कमेंट कीजिए। धन्यवाद।